नमस्कार, मैं हूं अमित और दोस्तों जैसे कि हम जानते ही हैं कि अमेजन और फ्लिपकार्ट पे Republic Day Sale स्टार्ट हो चुका है। वैसे तो उसका डेट 15 से लेकर 20 रखा गया है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये एक्सटेंड हो सकती है या फिर किसी और नाम से भी लॉन्च हो जाती है दोस्तों। तो ये सेल हमें 24 से 25 तारीख तक देखने को मिल सकती है। अब दोस्तों काफ़ी सारे smartphone ऑफर हमको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों टॉप सेवन ऐसे smartphones जो कि आपको पंद्रह हज़ार रुपये से नीचे की प्राइस में देखने को मिल जाएंगे इस सेल में। इनफैक्ट कुछ smartphone का प्राइसिंग तो दोस्तों करीब अठारह से उन्नीस हज़ार रुपये, बीस हज़ार रुपये का प्राइसिंग था, लेकिन अब वो आपको लगभग पंद्रह हज़ार रुपये की प्राइसिंग देखने को मिल रहे हैं। तो काफ़ी सही समय है दोस्तों इन smartphone को खरीदने का। तो चलिए अगर आप भी जानना चाहते हैं तो बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। अब दोस्तों जिन भी smartphone की हम बात कर रहे हैं आज के इस वीडियो में, इन सभी smartphone को हमने ऑलरेडी यूज़ किया हुआ है दोस्तों। इनका डिटेल वीडियो आपको हमारे चैनल पर देखने को मिल जाएगा और इनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिलेंगे ताकि आप इनकी करंट प्राइसिंग और ऑफर को चेक कर सकें। तो चलिए दोस्तों टाइम खराब नहीं करते हैं, स्टार्ट करते हैं नंबर सेवन के साथ। नंबर सेवन में दोस्तों मैं आपको दो फ़ोन बताने वाला हूँ। एक आता है मोटो की तरफ से Moto G52 और दूसरा आता है दोस्तों रेडमी की तरफ से Redmi Note 11। दोनों ही दोस्तों फोर जी फ़ोन है। अगर आपका बजट दस से ग्यारह हज़ार रुपये के बीच में है दोस्तों तो ज़रूर आप इस फ़ोन को कंसिडर कर सकते हैं। ये दोनों ही अच्छे फ़ोन्स हैं। वैसे यहाँ पे हम डिटेल कंपैरिजन कर चुके हैं दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स का, तो अगर आप चाहें तो डिटेल में वो वीडियो भी देख सकते हैं। मैं आपको बता दूं दोस्तों वैसे ये दोनों ही phones Snapdragon six eighty chipset के साथ में आपको देखने को मिलते हैं। दोनों ही phones में आपको डिस्प्ले क्वालिटी अच्छा देखने को मिलेगा। पी वाले डिस्प्ले दोस्तों आपको देखने को मिलता है Moto G52 में, जबकि सुपर एमोलेड पैनल आता है Redmi Note 11 में। दोनों ही phones में आपको 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर देखने को मिल रहा है दोस्तों। दोनों ही phones दोस्तों अपनी प्राइसिंग को बहुत अच्छे से जस्टिफाई करते हैं और एक वैल्यू फॉर मनी फ़ोन भी है दोस्तों। प्राइसिंग की बात कर लेते हैं तो जो Moto G52 है दोस्तों, ये आपको वैसे देखने को मिलता है जनरली बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये प्राइस, मतलब तेरह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में, लेकिन इस सेल में आप इसे ले सकते हैं ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे की प्राइस में। ऑफर और डिस्काउंट वगैरह लगा के, बैंक ऑफर लगा के आप इसे ग्यारह हज़ार दो सौ निन्यानवे की प्राइस में ले सकते हैं। वहीं अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों Redmi Note 11 की, तो इसका प्राइसिंग करीब साढ़े बारह हज़ार रुपये होता है, लेकिन इस सेल में आप इसे ले सकते हैं सिर्फ दस हज़ार पाँच सौ रुपये की प्राइस में। तो हाँ दोस्तों, ये पहले तो वैल्यू फॉर मनी थे ही, लेकिन डिस्काउंट और ऑफर्स के बाद यहाँ पे क्रेजी डील हमको देखने को मिल जाती है। तो ये आते हैं दोस्तों हमारे लिस्ट में नंबर सात की पोजीशन पर। नंबर सिक्स की बात करते हैं दोस्तों, तो ये आता है सैमसंग की तरफ से Samsung Galaxy F23 5G दोस्तों, जिसका जनरल प्राइस होता है चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, लेकिन इस सेल में हमको देखने को मिलने वाला है बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में। वहाँ पर भी अगर आपके पास एस बी आई बैंक का कार्ड है तो आप बारह सौ पचास रुपये का और डिस्काउंट ले सकते हैं और इस प्राइस में अच्छा डिवाइस है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों सबसे पहले तो ये एक फाइव जी फ़ोन है। Snapdragon seven fifty G chipset आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है दोस्तों। फ़ोन का डिज़ाइन अच्छा है। डिस्प्ले की बात करते हैं तो वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का स्क्रीन रिफ्रेश रेट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। कैमरा की बात करते हैं तो 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर दोस्तों काफ़ी अच्छे इमेज को ये कैप्चर कर लेता है। मैंने इस फ़ोन के कैमरे को काफ़ी अच्छा यूज़ किया है, तो हाँ कैमरा अच्छा देखने को मिलेगा। बाकी फ़ोन में आपको पाँच हज़ार एम एच का बैटरी देखने को मिल जाता है, ट्वेंटी फाइव वाट की चार्जिंग की सपोर्ट करता है। यहाँ पर आपको नॉक सिक्योरिटी देखने को मिल जाएगा, सिक्योर फोल्डर देखने को मिल जाएगा। तो हाँ वो सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं दोस्तों इस फ़ोन में, जो कि हम लगभग पंद्रह हज़ार के फ़ोन से एक्सपेक्ट करते हैं। और अब तो सेल में आपको लगभग साढ़े बारह हज़ार रुपये की प्राइस में देखने को मिल रहा है। तो हाँ अपने साथ काफ़ी अच्छी वैल्यू लेकर आता है दोस्तों, इसलिए दोस्तों इसको रखा गया है नंबर सिक्स की पोजीशन पर। नंबर फाइव की बात करते हैं दोस्तों, तो ये आता है I Q की तरफ से iQoo Z6 Lite 5G की मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ दोस्तों। वैसे इसका जनरल प्राइस होता है दोस्तों लगभग साढ़े चौदह पंद्रह हज़ार रुपये, लेकिन इस सेल में आप देख सकते हैं सिर्फ बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये इसका प्राइस है।
वहाँ पे भी आप बैंक ऑफर लगा के इस फ़ोन को और एक हज़ार रुपये कम में ले सकते हैं। मतलब करीब साढ़े ग्यारह से बारह हज़ार रुपये की प्राइस में इस डिवाइस को आप ले सकते हैं और इस प्राइस के हिसाब से डेफिनेटली एक अच्छा डिवाइस हो सकता है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों सबसे पहले तो ये भी एक फाइव जी फ़ोन है, मतलब ग्यारह से बारह हज़ार रुपये की प्राइस में आपको एक अच्छा फाइव जी फ़ोन देखने को मिल रहा है। स्नैपड्रैगन 4 जनरेशन 1 चिपसेट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो रिसेंटली हमने नोट 12 5G में भी देखा है दोस्तों। इसके अलावा अगर बात कर रहा हूँ कैमरा की तो 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर अब आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले भी दोस्तों ठीक है इस फोन का, आईपीएस पैनल दिया गया है, फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन, साथ ही यहाँ पे आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाता है। बाकी फोन में दोस्तों पाँच हज़ार एम एच का बैटरी जो कि सपोर्ट करता है एटीन वोल्ट का फास्ट चार्जिंग। करीब ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये की प्राइस में दोस्तों आप इसे ले सकते हैं। अच्छा डिवाइस है इस प्राइस में। वैसे अगर आप चाहें तो थोड़ा सा अपग्रेड करना, अगर आपका बजट थोड़ा सा ऊपर है तो iQOO Z6 5G की तरफ भी जा सकते हैं। वो आपको मिलने वाला है लगभग पंद्रह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में, डिस्काउंट लगा के करीब आप चौदह हज़ार रुपये की प्राइस में उसको ले सकते हैं। वहाँ पे आपको स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव चिपसेट देखने को मिल जाता है, बाकी फीचर्स लगभग सेम है। तो आप चॉइस कर सकते हैं दोस्तों iQOO Z6 Lite 5G या फिर iQOO Z6 5G। आपको कौन से फ़ोन की तरफ जाना चाहिए, ये दोनों ही फ़ोन आते हैं हमारे लिस्ट में नंबर पाँच की पोजीशन पर। नंबर चार की बात कर रहे हैं दोस्तों, तो यहाँ पे भी दो फ़ोन मैं आपको बताने वाला हूँ। दोनों ही फ़ोन आते हैं पोको की तरफ से, Poco M four Pro four G दोस्तों और Poco M four Pro five G। दोनों ही phones अच्छी प्राइसिंग के साथ में दोस्तों अब अवेलेबल हैं। अब फोर जी वाले फ़ोन में दोस्तों आपको थोड़े से फीचर्स ज़्यादा देखने को मिलने वाले हैं। पहले प्राइस आपको बता दूं, वैसे इसका जनरली प्राइस होता है बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, लेकिन सेल में हमें देखने को मिल रहा है सिर्फ दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे की प्राइस में, और वहाँ पे भी डिस्काउंट लगा के आप नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे की प्राइस में से ले सकते हैं। तो दस हज़ार रुपये के प्राइस के हिसाब से दोस्तों अमेजिंग डील बन जाती है, क्योंकि सबसे पहले तो ये सुपर एमोलेड पैनल के साथ में आता है, नाइन्टी हर्ट्ज़ का स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी यहाँ पे दिया गया है। फ़ोन का डिज़ाइन अच्छा है दोस्तों, फ़ोन का डिस्प्ले क्वालिटी अच्छा है। इसके अलावा मैं कैमरे की बात करता हूँ तो वहाँ पे भी सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर दिया गया है। मीडियाटेक का Helio G ninety six chipset आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है, तैंतीस वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट है और इस फोन के साथ में प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस भी मेरा काफ़ी अच्छा रहा है। तो हाँ दोस्तों, बहुत ही अच्छा डिवाइस है लगभग दस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में। और अगर आप फाइव जी फ़ोन लेना चाहते हैं तो वहाँ पे आपको करीब बारह हज़ार रुपये खर्च करने होंगे, जहाँ पे आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी एट वन जीरो चिपसेट देखने को मिल जाएगा, जो कि एक पावरफुल चिपसेट है। और दूसरा जो कैमरा आपको मिलने वाला है वो होगा फिफ्टी मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर दोस्तों। फ़ोन का डिज़ाइन आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो आपको चूज़ करना है कि आपको फाइव जी की तरफ जाना चाहिए या फोर जी की तरफ। मेरे हिसाब से दोनों ही फ़ोन अच्छे हैं। इनफैक्ट प्राइसिंग की बात कर रहे हैं तो प्राइसिंग के हिसाब से डेफिनेटली आप इन्हें कंसिडर कर सकते हैं। ये आता है हमारे लिस्ट में नंबर फोर की पोजीशन पर। नंबर थ्री की बात कर रहे हैं दोस्तों तो ये फिर से आता है मोटोरोला की तरफ से और यहाँ पे है दोस्तों Moto G sixty two five G. दोस्तों इसका जनरल प्राइस होता है लगभग सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये, लेकिन इस सेल में ये करीब चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये की प्राइस में अवेलेबल है और अच्छा फ़ोन हो सकता है दोस्तों पंद्रह हज़ार रुपये की प्राइस में, क्योंकि सबसे पहले तो यहाँ पे दिया गया है स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव चिपसेट दोस्तों, जो कि हम जानते हैं दोस्तों कि एक पावरफुल प्रोसेसर है, तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। इनफैक्ट यहाँ पे आपको स्टॉक you भी देखने को मिल जाता है, तो यूजर एक्सपीरियंस भी इनहांस हो जाता है, क्योंकि थर्ड पार्टी एप्लीकेशन आपको प्रीलोड देखने को नहीं मिलती हैं, एड्स वगैरह आपको देखने को नहीं मिलते हैं, क्लीन यूआई एक्सपीरियंस आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है।
अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों इसके अलावा डिस्प्ले की, तो एक आईपीएस पैनल है, फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा और ये आपको मिलता है दोस्तों वन ट्वेंटी एट्स के स्क्रीन रिफ्रेश रेट के साथ में। इसके अलावा दोस्तों फोन में आपको 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर देखने को मिल जाता है, अच्छी खासी इमेजेस को ये कैप्चर कर लेता है दोस्तों। पाँच हज़ार एम एच का बैटरी, तैंतीस वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट, ये सारी चीज़ें आपको और देखने को मिल जाती हैं। तो एक अच्छा डिवाइस है दोस्तों मोटोरोला की तरफ से, डेफिनेटली आप इसे कंसिडर कर सकते हैं दोस्तों। लगभग चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये प्राइस में ये अवेलेबल है और आज की लिस्ट में ये अवेलेबल है दोस्तों नंबर थ्री की पोजीशन पर। चलते हैं दोस्तों नंबर दो की तरफ, तो ये आता है फिर से पोको की तरफ से। प्राइसिंग काफ़ी अच्छा हो गया है दोस्तों इस डिवाइस का। मैं बात कर रहा हूँ Poco X four Pro five G की दोस्तों, जिसका जनरली प्राइस होता है करीब सत्रह से अठारह हज़ार रुपये, या फिर किसी सेल में आपको ये साढ़े सोलह सत्रह हज़ार रुपये प्राइस में देखने को मिल जाता है। लेकिन अब दोस्तों ये मिल रहा है हमें लगभग चौदह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में, तो नो डाउट अच्छी डील बन जाती है दोस्तों। और सच में इस फ़ोन में ऐसे काफ़ी सारे फीचर हैं जो कि हमें अभी भी सत्रह अठारह उन्नीस हज़ार रुपये के प्राइस में देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों फ़ोन का डिज़ाइन आप देख सकते हैं, ये अच्छा डिज़ाइन दोस्तों, यहाँ से हमको रियर साइड से भी ग्लास बिल्ड देखने को मिल रहा है। अगर मैं बात कर रहा हूँ फ़ोन के डिस्प्ले की, तो सुपर एमोलेड पैनल वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का स्क्रीन रिफ्रेश रेट यहाँ पे दिया गया है दोस्तों। अगर हम बात कर रहे हैं इसके अलावा फ़ोन के परफॉर्मेंस की, तो स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव के साथ में ये काम करता है, तो परफॉर्मेंस आपको यहाँ पे भी अच्छा देखने को मिलने वाला है दोस्तों। इनफैक्ट इस फोन का चार्जिंग स्पीड भी दोस्तों काफ़ी अच्छा है, सिक्सटी सेवन वाट का चार्जिंग सपोर्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा और फोन में बैटरी दिया गया है पाँच हज़ार एक सौ साठ एम एच का। बाकी फ़ोन में सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है दोस्तों, जो कि काफ़ी अच्छी इमेज को कैप्चर कर लेता है। यहाँ पर हमें ड्यूल स्टूडियो स्पीकर्स भी देखने को मिल जाते हैं, आईआर ब्लास्टर भी देखने को मिल जाता है। तो ओवरऑल एक अच्छा डिवाइस है दोस्तों, करीब सत्रह से अठारह हज़ार रुपये प्राइसिंग में अवेलेबल होता है, लेकिन इस सेल में लगभग चौदह हज़ार रुपये की प्राइस में से आप ले सकते हैं। इसीलिए दोस्तों ये आता है हमारे लिस्ट में नंबर दो की पोजीशन पर। और अब दोस्तों फाइनली बात हो रही है नंबर वन की, जिसका बहुत ही अमेजिंग प्राइसिंग अब अवेलेबल है दोस्तों। यहाँ पे बात कर रहा हूँ Realme Narzo 50 Pro 5G की दोस्तों, जो कि जनरली आपको मिलता है बीस से इक्कीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में, लेकिन इस सेल में आप इसे ले सकते हैं सिर्फ पंद्रह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में, मतलब पाँच से छः हज़ार रुपये का डिस्काउंट आपको देखने को मिल रहा है दोस्तों, और वो भी एक बहुत ही कमाल के डिवाइस के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, तो सबसे पहले तो फ़ोन का परफॉर्मेंस MediaTek Dimensity nine twenty chipset आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो कि एक बहुत ही पावरफुल परफॉर्मेंस देने वाला है। लगभग पच्चीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में दोस्तों हमें ये चिपसेट देखने को मिलता है, लेकिन इस सेल में आप इसे ले सकते हैं लगभग पंद्रह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में। इसके अलावा फ़ोन का डिज़ाइन अच्छा है दोस्तों, कॉम्पैक्ट फ़ोन है, सिक्स पॉइंट फोर इंच का स्क्रीन साइज आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, ये भी सुपर एमोलेड पैनल के साथ में नाइन्टी हर्ट्ज़ का स्क्रीन रिफ्रेश रेट आपको यहाँ पर भी देखने को मिलने वाला है। इसके अलावा अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों फ़ोन के कैमरास की, तो ये ठीक है, 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर यहाँ पे दिया गया है, ठीक ठाक से इमेज को कैप्चर कर लेता है, मतलब बहुत अच्छा कैमरा नहीं कहूँगा, लेकिन बहुत बुरा भी नहीं है दोस्तों, ठीक कैमरा आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। फ़ोन में पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है, तैंतीस वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। फ़ोन का एंटरटेनमेंट सेगमेंट भी दोस्तों काफ़ी अच्छा है। डिस्प्ले क्वालिटी मैंने आपको ऑलरेडी बताया सुपर एमोलेड, और यहाँ पे जो स्पीकर्स हैं वो भी अच्छे आपको देखने को मिल जाते हैं। तो हाँ दोस्तों, ऑलमोस्ट परफेक्ट फ़ोन है जो कि आप इस प्राइस में ले सकते हैं।
आप सेल को मिस कर देंगे तो ये फ़ोन आपको लगभग बीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में देखने को मिलेगा, ये हम ऑलरेडी देख भी चुके हैं दोस्तों। तो हाँ, अगर आपको परफेक्ट फ़ोन चाहिए लगभग पंद्रह हज़ार रुपये प्राइसिंग में तो आप इस फ़ोन को कंसिडर कर सकते हैं। लिंक आपको मिलेगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे जाके आप इसे चेकआउट कर सकते हैं दोस्तों। तो ये आता है हमारे लिस्ट में नंबर वन की पोजीशन पर। तो कुल मिलाकर दोस्तों ये थे टॉप फोन जो कि आप खरीद सकते हैं पंद्रह हज़ार रुपये से नीचे की प्राइस में इस सेल में। मुझे पूरी उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो से आपकी काफ़ी हेल्प होने वाली है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगे, वहाँ पर जाके आप चेकआउट कर सकते हैं इनकी प्राइसिंग, करंट प्राइसिंग, ऑफर आपको क्या देखने को मिल रहे हैं, ये सभी चीज़ें। तो बस दोस्तों यही था आज की इस वीडियो में। मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसे ही और वीडियो देखना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहें और आज का वीडियो देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।